तो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube channel garden girl में। तो आज हम बात करेंगे कि आपको जो रीपॉटिंग करनी है, जो आपने जो नया प्लांट्स नर्सरी से लेकर आते हैं तो आप कैसे लगाना है। तो हम अलमंडा बेल है वो लेकर आए थे, तो आज हम पॉट में लगाएँगे। तो आपके पास अगर पहले प्लांट्स सूख गए हैं, अगर गमले में लगे हुए हैं, तो उसी मिट्टी को यूज़ करना है, तो आपने कैसे करना है। तो हमारे पास जो अलमंडा वाइन है वो लगाने वाले हैं। तो हमारे पास काफ़ी अभी और भी पॉट हैं, जैसे आप देख सकते हो हैबिस्कस के पड़े हुए हैं। तो हमारे पास काफ़ी अलग अलग कलर के हैबिस्कस हैं, ये भी हमारे पास गमले में लगे हुए हैं। और आप देख सकते हो जो हमारे पास अभी जो रोज़ का जो प्लांट है गुलाब का, और इनकी जो हालत है वो काफ़ी अच्छी नहीं है। तो गर्मी के कारण था, गर्मी ज़्यादा थी और इसमें जो पानी है बहुत ज़्यादा लग रहा था, इसीलिए हमने अब इनको धूप में रख दिया डायरेक्ट और पानी इसको कम कर दिया है। तो आज हम हमारे पास जो अलमंडा वाइन है वो लगाने वाले हैं। तो आप देख सकते हो कि हमारे पास जब भी सोलह इंच का जो गमला है वो पड़े हुए हैं। तो सोलह इंच के गमले में जो जो हमारे पास अलमंडा वाइन है वो लगाने वाले हैं। तो कैसे लगानी है तो वीडियो फुल देखना, और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। तो दोस्तों सबसे पहले देख सकते हो कि हमारे पास कुछ हमने छत के ऊपर प्लांट्स रखे हुए हैं काफ़ी। तो अभी देख सकते हो हमारे पास जो ये सोलह इंच पॉट में लगा हुआ गुलाब का ये पौधा बिल्कुल सूख गया है। तो सूखने का कारण क्या है, तो आप देख सकते हो कि इनकी जो रूट्स हैं वो बिल्कुल नहीं है, सभी के रूट्स हैं बिल्कुल ग्रोथ नहीं की है, बिल्कुल रूट्स हैं वो जल गई हैं। तो इसका क्या करना है, ज़्यादा पानी के कारण। तो हमारे गमले को जो मिट्टी है, जो सॉइल है, इसको पानी बहुत ज़्यादा पड़ा था। जो पानी पड़ने के कारण इनकी जो सभी ब्रांच है बिल्कुल सूख गई है। अगर इसको पानी कम लगेगा, पानी सुखा कर लगाएंगे, अगर मिट्टी आपकी बिल्कुल सूख जाएगी तब इसको पानी लगाएंगे तो आपका ये पौधा बिल्कुल, ये रूट्स है बिल्कुल नहीं सूखेगी। तो इस चीज़ का आपने खास ध्यान रखना है। तो आगे हम उसी मिट्टी को यूज़ करेंगे जो जिसमें ये पहले हमारा ये पौधा लगा हुआ था। तो आपने क्या करना है, जो आपकी जो मिट्टी है उसी को आपने और दूसरे गमले में हटा देना या आपने इसको निकाल देना है। और निकालना कैसे है, तो आपकी जो सबसे पहले जो मिट्टी है वो सॉइल है वो ज़्यादा गीली ना हो, हल्की फुल्की हो, सूखी हो, जैसे आप देख सकते हो ये अच्छी भी लग रही है। और इसमें हमने थोड़ी सी वर्मी कंपोस्ट भी डाली है और थोड़ा सा हमने जो हमारे पास डीएपी है वो भी हमने इसी में डाल कर रखा है। तो गमला सबसे पहले लगाने से पहले आपने क्या करना है, इनके नीचे जो होल है वो बहुत ज़्यादा होना ज़रूरी है और उसके बाद इसके होल के होना ज़रूरी है, उसके बाद इसके ऊपर आप पत्थर रख देते हैं। तो ये अगर नहीं रखोगे तो आपका प्लांट्स बिल्कुल नहीं चलेगा। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, जिस जैसे आप नर्सरी से ये पौधा लेकर आए हुआ आपने लगाना है तो उसके हिसाब से आपने जो मिट्टी है वो निकालनी है। तो हमारे पास अभी नौ बाय नौ के बैग में जो हमारे पास ये अलमंडा वाइन पड़ी हुई है, तो उसके हिसाब से हम जो हमारी ये मिट्टी है वो निकाल लेंगे। तो इसमें आप हल्की सी वर्मी कंपोस्ट भी डाल सकते हो। देख सकते हो हमारे पास ये नौ के नौ के बैग में है, तो इसी के हिसाब से हम जो उसके पास मिट्टी है वो निकालेंगे। तो आप भी इसी तरह निकाल सकते हो। तो आपने ध्यान रखना है पूरा, अगर अगर इसको आप ज़्यादा नीचे ही लेकर जाएंगे, नीचे दबा देंगे तो रूट्स को इसको पानी नहीं लगेगा। तो इसी तरह आपने हटा देना है। तो अभी हम इसको लगाने वाले हैं। तो सबसे पहले आपने ध्यान से जो अपना पॉलीथीन है इसको आपने इसी तरह हटा देना है।
प्यार से हटाना है। जो अपनी मिट्टी है वो बनी बनाई बिल्कुल ऐसी रह जाए जैसे अभी देख सकते हो कि हमारे पास बिल्कुल जो बनी बनाई मिट्टी है वो रह गई है। आपका ये गाछी टूटनी नहीं चाहिए। तो लगाते समय आपने एक चीज़ का खास ध्यान रखना है, जैसे आप देख सकते हो कि इनकी जो रूट्स हैं, देख सकते हो जो रूट्स हैं वो दिख रही है काफ़ी, देख सकते हो। अगर इसी तरह इनकी रूट्स आपको दिखाई दे रही है, इसी तरह छोड़ रखी है मिट्टी को, तो आपने आपको मिट्टी को हल्का हल्का हटाना ज़रूरी नहीं है। अगर आपके पास इसी तरह रूट्स नहीं दिख रही तो आप अपनी जो गाची है मिट्टी है इसको हल्का हल्का हटा सकते हो, हल्का हल्का मिट्टी है इसकी आप हटा सकते हो। इसी तरह अपनी रूट्स है वो दिखनी चाहिए, तभी इसको ये नई मिट्टी में जो रूट्स है वो जल्दी लग जाती है। तो इसी तरह हम इसको रखकर हल्की हल्की जो मिट्टी है वो लगा देंगे। तो आपका जो देख सकते हो इसी तरह हल्की हल्की मिट्टी है वो चार स्प्रे इसमें हम लगा देंगे गमले में। तो आपने इन चीज़ों का खास ध्यान रखना है और पानी इनको आपने बिल्कुल कम लगाना है। तो एक बात और का आपने खास ध्यान रखना है, जब भी आप नया कोई पौधा, नया कोई प्लांट लगाते हो गमले में, तो उसको आपने एक दो दिन के लिए छाया में रखना है, डायरेक्ट धूप में नहीं रखना है। और उसके बाद उसको आप हल्की फुल्की धूप है वो वहाँ रखें। को, कोई भी फ्लावर वाला जो प्लांट है उसको धूप में रखेंगे तभी आप वो प्लांट सब अपना खिलेगा, तभी उनके ऊपर जो फ्लावर्स आएंगे। तो आपने इस चीज़ का खास ध्यान रखना है, जब भी आप नया प्लांट्स लगाएं तो उसको आप धूप में रखें। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर लेना। Happy gardening, bye, take care.